हेलो दोस्तो टेकनलोजी और मसीन्स की दुनिया में आपका स्वागत है दोस्तो आज मैं आपके लिए ऐसे मसीनों की जानकारी लेकर आया हूँ जो अपने खतरनाक रूप के कारण नहीं बलकि अपने कमाल के कामों के कारण जाने जाते हैं तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं नमबर वन कोल आरन वर्क दोस्तो यह एक एडवांस फैक्टरी मसीन है जिसका काम मेटल को अकार देने का होता है यही मसीन बड़ी सफाई से मेटल को हीट और प्रेसर की मदद से अकार देता है दोस्तो आप जो यह जलती हुई चीज देख रहे हैं यहाँ एक मेटल है जिससे तो हाइडुलिक प्रेस के बीज डाल कर उस पर प्रेसर दिया जा रहा है और मेटल्स को मनचा अकार दिया जा रहा है नमबर टू इंटोरेक्स दोस्तो यहाँ भी एक एडवांस फैक्टरी मसीन है जिसका काम लकडियों को एक अट्रेक्टिव डिजाइन देना होता है वो भी ऐसा डिजाइन जिससे अगर आप हाथ से करें तो आपको पूरा दिन लग जाएगा पर यह मसीन उसी काम को कुछ ही समय में कर देती है कीलों को देखाई होगा पर क्या आप चांते हैं कि इन कीलों को यह सांदार अकार कैसे दिया जाता है दोस्तो इन कीलों को यह सांदार डिजाइन इस मसीन से दिया जाता है और दोस्तों कील ही नहीं बलकि मेटल के और भी चीजों को यह मसीन अकार देने का काम करती है इसे या पी लेजर मशीन बड़ी सफाई से करती है और इतना ही नहीं बलकी या मशीन मेटल्स पर लगी पेंट को भी निकाल देता है जिससे मेटल की पुरानी चमक वापास आजाती है दोस्तों आपने इस तहा के मेटल सीट्स तो देखे ही होंगे जिस पर अट्रेक्टर डिजाइन बने हुए होते हैं पर क्या आप जानते हैं कि इतना परफेक्ट डिजाइन कैसे बनाए जाते हैं दोस्तों यह अट्रेक्टर डिजाइन इस MC2 लेजर मसीन द्वारा ही बनाए जाते हैं जो डिजाइन चाहिए होता है उसे इस मसीन में प्रोग्राम कर दिया जाता है उसके बाद यह मसीन वहा काम खुद बखुद कर देती है नमबर 6 फेंसिंग मेकिंग मसीन दोस्तों आपने कुछ इस तरह के चालीदार फेंसिंग जरूर देखे होंगे लेकिन क्या आपको पता है कि यह कैसे बनाए जाते हैं दोस्तों फेंसिंग का यह कॉम्पलेक्स स्ट्रक्चर जूनान मसीन बनाती है यह मसीन बड़ी सफाई से एक के बाद एक फेंसिंग का स्ट्रक्चर त्यार करते जाती है वो भी बिना रुके तो दोस्तों आज की विडियों बसित नहीं